अगर मैं आपको ये बोलूँ कि आप फ्रेंच फ्राइज़ ना मैकडॉनल्ड से भी बढ़िया वो घर में बना सकते हो, तो आपका रिएक्शन क्या होगा? अरे नहीं यार, ऐसे कैसे? पर सच में आप बना सकते हो बहुत ही बढ़िया फ्रेंच फ्राइज़ जो मैकडॉनल्ड से भी बहुत अच्छे बनेंगे। क्या करना है, सबसे पहले मैं यहाँ पे ना लहसुन को ना लेके कूट रही हूँ। आप चाहो तो लहसुन अदरक पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो और वैसे भी या लहसुन को मिक्सर ग्राइंडर में भी ग्राइंड कर सकते हो। ठीक है, बस अब क्या करना है, हमने एक बर्तन में लेना है आधा कप मैदा। अब साथ ही डालना है इसमें आधा कप कॉर्नफ्लावर। अब साथ ही डालने हैं तीन चम्मच बेसन के। बहुत ही बढ़िया और जल्दी बनने वाले हैं ये फ्रेंच फ्राइज़ और इतने टेस्टी बनते हैं ना सच में कि आपको मैकडोनल्ड जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तीनों चीज़ों को ना हमने अच्छे ढंग से कर देना है जी मिक्स। अब इसमें डाल देंगे लहसुन का पेस्ट एक चम्मच के बराबर। साथ ही डाल देंगे हरा धनिया बारीक बारीक काट के। सच में लहसुन और धनिया का जो इसमें फ्लेवर आएगा ना बहुत ही मज़ेदार आएगा, मतलब मस्त फ्लेवर। अब क्या करना है, डाल देना है नमक। यहाँ पे मैं आधा आधा करके एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से सभी क्वांटिटी को, नमक और मिर्च की क्वांटिटी को अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। एक मतलब आधा चम्मच डाला है मैंने पिसी हुई लाल मिर्च और आधा चम्मच कुटी लाल मिर्च, और साथ ही डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच अजवाइन। इनको डाल के थोड़ा सा वन फोर्थ टीस्पून डालना है हमने बेकिंग पाउडर और बिल्कुल चिल्ड पानी लेना है। यहाँ पे मैं एक कप पानी डालूँगी आधा आधा करके। तो डाल के ना हमने बढ़िया सा बैटर बना देना है। ये देखिए अभी ये ड्राई लग रहा है, इसमें आधा कप पानी हम और ऐड करेंगे। पहले आधा डाला था, अब आधा कप और ऐड करेंगे। इसमें पानी बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। इसको डाल के हमने अच्छे ढंग से बैटर को हिलाना है। आप जैसे जैसे हिलाते जाओगे ना, पानी एकदम से ना डालना, थोड़ा थोड़ा करके डालना, आधा आधा कप करके। अब इसमें दो चम्मच के करीब पानी और डाल रही हूँ। ये देखिए बहुत बढ़िया बैटर बन जाएगा। बैटर ना ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए और ज़्यादा लिक्विडी फॉर्म में नहीं होना चाहिए, मतलब ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। तो लीजिए जी, बैटर बन के तैयार हो चुका है। ऐसा बैटर ही हमें चाहिए। अब क्या करना है, यहाँ पे मैं ना सात आठ आलू हैं आराम से, मीडियम साइज़ के, ज़्यादा बड़े भी नहीं हैं। इनको ना ऐसे जैसे इस ढंग से हमने काटना है। देख रही हो आप कैसे काट रही हूँ मैं। एक आलू लिया, उसको ऐसे ऐसे कट करते जाना है। पहले सारे ना सेंटर से कट लगा लगा के ऐसे बना लेंगे इसको। अब एक एक पीस को उठा के ना ऐसे कट लगाते जाएंगे, जैसे फ्रेंच फ्राइज़ के कट होते हैं ना, ऐसे देखिए कैसे काट रही हूँ। ऐसे लंबे लंबे आपने कट लगाते जाना है। बड़े आराम से करिएगा, अगर आपके पास बड़ा नाइफ़ है तो इससे काम आपका और भी आसान हो जाएगा। बड़े आराम से ये कट लगते जाएंगे। ये देखिए एक आलू लिया मैंने, उसको सभी को ना वो बना दिया फ्रेंच फ्राइज़ जैसा। आप देख रहे हो इसकी शेप। ऐसे ही सारे आलूओं को काट के हमने ऐसे ही काटना है और पहले ठंडे पानी से निकाल के फिर किसी नैपकिन पे रख देंगे और पानी जो इसका ताकि अच्छे ढंग से एब्जॉर्ब हो जाए। ये देखिए ऊपर से हल्का हल्का इसे प्रेस कर देंगे। अब ऐसे ही नैपकिन को उठा के ना हमने क्या करना है, एक अलग बर्तन में ना इसको ऐसे ही डाल देना है। हमने फ्रेंच फ्राइज़ बनाए हैं ना, उसे एक बॉल में डाल देंगे।
इस ढंग से डाल के अब जो बैटर बनाया था ना, उसे थोड़ा सा डालेंगे। मैं आधा आधा करके डाल रही हूँ। जैसे पाँच आलू पहले लिए, उसमें आधा बैटर डाला है मैंने, आधा बैटर रख दिया, क्योंकि ना बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए बैटर को बाद में आप इकट्ठे ना आलूओं को बनाओ थोड़ा थोड़ा करके बना लो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ये देखिए, अब इसमें अच्छे ढंग से हमने ना इसको मिक्स करना है। आप कोशिश करना चम्मच की बजाय आप हाथ से ही मिक्स करना, क्योंकि हाथ से ना बहुत अच्छे ढंग से बैटर जो है आलूओं पे लग जाएगा। अगर आपका बैटर बच जाता है ना आलू को तलने के बाद भी तो आप उससे कोफ्ते बना सकते हो, पकोड़े बना सकते हो। जैसे मैंने क्या किया, घिए के कोफ्ते बना लिए। अब एक तरफ कढ़ाई रखनी है, उसमें काफ़ी ज़्यादा तेल रखना है, तेल को अच्छे ढंग से गर्म होने देना है, क्योंकि इन्हें हमने डीप फ्राई करना है। ऐसे ना बड़े आराम से ना दो दो तीन तीन आलू उठाते जाइए, ऐसे एक एक करके डालते जाइए। मतलब ये नहीं कि आपने बैटर को ज़्यादा हाथ में लेना है, बस जितना बैटर आलूओं पे लगा है उस हिसाब से उसे लेते जाइए और डालते जाइए। जब आप इसमें डालोगे ना तो इस बात का ध्यान रखना, जो फ्लेम है ना, पहले अच्छे ढंग से तेल गर्म होना चाहिए और फ्लेम को मीडियम रखना। ये बस आपने डालते ही ना साथ साथ हिलाते जाना है इस ढंग से। जैसे जैसे हिलाते जाओगे ना ये उतना ही बढ़िया क्रिस्प होते जाएँगे। ये नहीं कि आपने डाल दिया और थोड़ी देर बाद हिलाओ, ऐसे नहीं, साथ साथ में जैसे मैं हिला रही हूँ ना इनको, आपने भी इस ढंग से आलूओं को हिलाते रहना है। बड़े अच्छे ढंग से बन रहे हैं ये फ्रेंच फ्राइज़। इनको हमने तीन से चार मिनट लग जाते हैं अच्छे ढंग से फ्राई करने में। आप ये ना सोचिएगा कि यार जल्दी जल्दी काम हो जाए, जल्दी जल्दी अगर करोगे ना तो अच्छे ढंग से फ्राई नहीं होंगे। बस तीन से चार मिनट आराम से लगेंगे। आपने हिलाते जाना है और इन्हें फ्राई करता जाना है जब तक कि लाइट गोल्डन कलर के ना हो जाए। ये देखिए, ये देखिएगा ध्यान से मैंने कैसे डाल रही हूँ। अगर थोड़ा सा बैटर इनके साथ लग भी जाएगा ना तो जैसे जैसे आप इन्हें तलते जाओगे ना बैटर बड़े आराम से अलग होता जाएगा। ये देखिए आराम से आपने दो दो तीन तीन करके ऐसे फैला के डालने हैं। अगर आपकी बड़ी कढ़ाई है तो तेल ज़्यादा लीजिएगा और थोड़ा मतलब आधे आधे करके भी आप तल सकते हो। मैं यहाँ पे छोटी कढ़ाई है, तेल मैंने उतना ही लिया है, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके तल रही हूँ। ये देखिए जैसे जैसे आप इन्हें हिलाते जाओगे करते जाओगे ना, इनका जो एक्स्ट्रा मटीरियल है वो साथ में अलग होता जा रहा है। देख रही हो आप, बस ऐसे ही करके आपने इन्हें निकाल देना है प्लेट में, थोड़े थोड़े करके तलते जाना है। तो देखिए जी कितने बढ़िया फ्रेंच फ्राइज़ तैयार हो गए हैं। इन्हें एंजॉय कीजिए सॉस के साथ। अगर आप एक बार बनाओगे ना तो सच में आपको बाहर से खाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो फटाफट इन्हें ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी।